G-Ro Academy.
Hello to all, welcome to the Zero Academy. आज हम सॉल्व करने वाले हैं algebra से रिलेटेड क्वेश्चंस, जो आपका निम्मी के वेबसाइट में जो क्वेश्चंस पेपर या हम कहें कि प्रैक्टिस सेट जो आपका अवेलेबल है उसको हम सिंप्लीफाई करने वाले हैं। बहुत से बच्चों का ये कमेंट था कि सर इस पर, इस क्वेश्चंस, इस पर जो क्वेश्चंस हैं वो ज़रूर सॉल्व कराएँ। तो इस तरीके से हम देखेंगे आज बीजगणित जिसे हम कहते हैं हिंदी में, उस पर रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि यहाँ से श्योर होता है आपका क्वेश्चंस एग्जाम में आना तय होता है। पहला क्वेश्चन दिख रहा है इसमें कि what is the value of four x plus three y plus twenty five x plus two y. Questions को सिर्फ ये समझिए कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। यहाँ पर क्वेश्चन आपसे कहना चाहता है कि सीधा सीधा इन सबको जोड़ दो। जोड़ने के लिए आपको पता है कि हम जो सेम वेरिएबल वाले होते हैं उनको साथ में जोड़ते हैं, मतलब x को y वाले के साथ कभी नहीं जोड़ेंगे, x को जोड़ते हैं x वाले के साथ। उसमें भी आपको नियम पता है कि जो इनके गुणांक जो होते हैं, ये जो 25 और ये जो 14, ये जो गुणांक जो है सिर्फ उनको जोड़ते हैं, करेक्ट बात है। अगर आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा थर्टी नाइन एक्स, अब उसके साथ प्लस साइन है तो प्लस वाई और वाई वाले को ऐड कर दीजिए, तो वाई के जो कोफिशिएंट है यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर टू है, उन दोनों को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा फाइव और उसके साथ में वाई। ध्यान रखेंगे ALGEBRA में जब भी हम एडिशंस या सब्सट्रैक्शंस, जोड़ या घटाव करते हैं तो जो चर राशि जो होता है उनके जो गुणांक जो होते हैं सिर्फ गुणांक का ही जोड़ या घटाव करते हैं, उसके साथ सेम जो चर या अचर राशि रहता है उसको बगल में हम लोग लिख देते हैं। एक और बात, सेम चर राशि का ही सेम चर राशि के साथ जोड़ या घटाव होता है, मतलब एक्स का एक्स वाले के साथ ही जोड़ या घटाव होगा, वाई का केवल वाई के साथ। तो इस तरीके से हमारा आंसर हो जाएगा C. What is the multiplication value of five a square b cross. सीधी सी बात है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करने के लिए बोल रहा है। जब भी गुणा करना होगा आप ध्यान रखेंगे जो कोफिशिएंट जो होता है, जो गुणांक होता है, उनका आपको दोनों गुणा कर देना है। तो आठ पंचे ये हो गया आपका चालीस। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है ए और यहाँ पर भी लिख रहा है ए, तो ए का जो पावर यहाँ पे है और जो पावर यहाँ पे है उन दोनों को ऐड कर दीजिए, जोड़ दीजिए, तो पाँच और दो ये हो जाएगा सात, फिर बच गया बी, बी का घात यहाँ पे तीन है और यहाँ पे कुछ नहीं मतलब एक है, तो टोटल कितना हो गया चार। तो ऑप्शन हो गया हमारा forty a to the power seven, a to the power seven, ये फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है what is the simplified value of three x plus fifteen divided by five x divided by twenty five. ये जो क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सीधी सी बात है आपको इन दोनों को भाग देना है। भाग देने के लिए आप देखिए यहाँ पे तीन पंचे पंद्रह होता है, आप तीन यहाँ से कॉमन निकाल दीजिए तो एक्स प्लस फाइव हो जाएगा, नीचे से आप पाँच कॉमन निकाल दीजिए तो एक्स प्लस फाइव हो जाएगा, ये दोनों सेम सेम दिखाई दे रहा है तो कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा हमारा तीन बट्टा पाँच, three divided by five, correct option B. What is the value of x if, Thirteen x plus sorry thirteen plus x is equals to twenty. आपको पक्षांतर का नियम याद है, देखिए ये केवल नंबर है, इसके साथ कोई चर राशि नहीं है, ये जो x है ये केवल चर राशि है, तो जिसका मान निकालना होता है आपको उसको लेफ्ट हैंड साइड में रखना है, मतलब आपको बाएं पक्ष में रखना है, इधर रखिए, बाकी जो हो जाता है उसको आपको इधर ट्रांसफर कर देना है। तो x को इधर रखिए तो बराबर बीस, और ये जो तेरह है ये इधर आके पक्षांतर होगा, क्योंकि प्लस चिन्ह के साथ है तो आने के बाद माइनस चिन्ह होता है। पक्षांतर का नियम आपको पता है कि जो प्लस रहता है वो पक्षांतर होने के बाद माइनस हो जाता है, और जो माइनस रहता है वो पक्षांतर होने के बाद प्लस हो जाता है। गुणा जो रहता है वो भाग में बदलता है और भाग जो रहता है वो गुणा में बदल जाता है। तो इस तरीके से ये माइनस हो जाएगा तो ट्वेंटी थर्टीन, तो ये हो जाएगा seven, x is equals to option number B. What is the value of x if, देखिए जब भी x के साथ या किसी भी वेरिएबल के साथ ब्रैकेट लगा देता है, ब्रैकेट लगा देता है इसका मतलब डायरेक्टली वो ये कह रहा है कि दोनों का गुणा है, मल्टीप्लिकेशन है। तो सीधी सी बात है, जब ये इसका मल्टीप्लिकेशन है, मैंने कहा जिसका वैल्यू निकालना होता है उसको आप लेफ्ट हैंड साइड में रखिए, इधर ही रखिए, बाकी सबको इधर पक्षांतर कर दो। तो x बराबर ये है नौ सौ साठ बटा, बटा क्यों होगा, क्योंकि ये इसके साथ गुणा में है, पक्षांतर होने के बाद आपको पता है मल्टीप्लिकेशन किस में जाता है, डिवीजन में, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी डिवाइड कर दीजिए यहाँ से, और ये बारह से कट जाएगा आठ बार में, तो आंसर हो जाएगा आपका सी आठ। नेक्स्ट देखते हैं, what is the formula for a to the power m into a to the power n. जब भी कभी बेस सेम होता है, ध्यान रखिएगा ये बेस जब सेम होता है, बेस कहने का मतलब ये जिसका पावर दिख रहा है, तो ये ए है ये भी है, यदि ये दोनों सेम रहते हैं तो जो भी पावर होगा ये दोनों जुड़ जाते हैं। कब के केस में, जब गुणा होता है। क्लियर बात है। मतलब हम ये कहें कि जैसे कि मैं बात करता हूँ दो है, दो की घात तीन है इंटू दो की घात पाँच है, ठीक है, ये दोनों सेम सेम दिखाई दे रहे हैं, तो ये जो पावर जो होते हैं ये दोनों जुड़ जाएंगे। मतलब मैं इसको क्या लिखूंगा, दो की घात पाँच और तीन आठ, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो उसी तरीके से यहाँ पे क्या होगा, ए की पावर एम प्लस एन दोनों ऐड हो जाएंगे, option number A. What is the formula, division के केस में बात कर रहे हैं, जब गुणा होता है तो जुड़ जाता है और जब भाग होगा तो वो घट जाता है। घटेगा किसके साथ, ऊपर वाला में जो पावर रहेगा उससे ही घटेगा, मतलब एम माइनस एन होगा, ध्यान पे रखेंगे टोटल टू द पावर पे। क्लियर है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मतलब मैं ये कहूँ कि मान लीजिए आपके पास बहुत बड़ा वैल्यू है, आपको बोलता है कि मान लीजिए कि 625 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई पाँच का स्क्वायर, मान लीजिए कुछ ऐसा दिख रहा है, तो इस कंडीशन में हमको कर, करना क्या होगा, देखिए ये जो दिख रहा है 625, ये तो पाँच नहीं है, ये हमको क्या चाहिए, दोनों सेम चाहिए। यहाँ पे ये दोनों सेम नहीं दिखाई दे रहे, तो 625 को आप पाँच के हिसाब से चेंज करना चाहो तो क्या होगा, आपको पता है कि ये पाँच का पच्चीस का स्क्वायर होता है, पच्चीस का स्क्वायर होता है 625 और उसका ऑलरेडी से स्क्वायर है, ठीक। अब ये पाँच चीज़ जो होता है ये पाँच का स्क्वायर होता है, तो मतलब आप कंप्लीटली कैसे कर सकते हो कि पाँच का स्क्वायर और ये वाला स्क्वायर और ये वाला अलग से स्क्वायर, ये डिवाइडेड बाय में पाँच का स्क्वायर। अब ये पाँच वाला आ गया, ये टोटल को मल्टीप्लाई कर दो, कितना होगा, चार और दो इंटू दो आठ हो जाएगा। मतलब इस केस में कहूँ तो पाँच की घात आठ बटा पाँच की घात दो। क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं। तो अब आप इसको क्या करोगे, सीधा सिंप्लीफाई करने के लिए दोनों सेम सेम हो गए, पाँच और पाँच।
तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, पाँच की घात आठ में से दो चला जाएगा तो छः, पाँच की घात छः, ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो ऐसे क्वेश्चन सिंप्लीफाई करने के लिए ये सब फॉर्मूले आपको ज़रूरत पड़ते हैं। जब बेस सेम होता है, बेस सेम होता है मतलब ये भी ए ये भी ए, तो पावर जो होते हैं वो घट जाते हैं कब के केस में, भाग के केस में। जुड़ते कब हैं, गुणा के केस में। तो what is the value of any number raise to the power of zero. किसी भी संख्या का घात यदि हम शून्य कर देते हैं, जैसे कि मैं बात करूं 625 का घात शून्य, मैं बात करूं ए का घात शून्य, एक्स का घात शून्य, किसी का भी घात यदि शून्य लिख देता है इसका मतलब हमेशा उसका वैल्यू हो जाता है वन। आपको ध्यान पे रखना चाहिए, ये क्वेश्चंस कई बार आपके एग्जाम में आया हुआ है, ध्यान पे रखेंगे इस चीज़ को। What is the value of a to the power, sorry a divided by a to the power m, one divided by a to the power m. आपको पता है जब भी कभी डिवीजन में कुछ चीज़ें होता है उसको ऊपर लेकर अगर लेकर आप आते हैं तो ये जो पावर जो रहता है उसका साइन चेंज हो जाता है। साइन चेंज इस तरीके से होगा कि मतलब प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, तो जब इसको हम ऊपर लेके आएंगे तो हो जाएगा ए की पावर माइनस एम। या फिर आप ये कहें, मान लीजिए आपके पास ऐसा दिया है ए की पावर एम, तो आप इस चीज़ को अगर डिवाइड में लिखना चाहते हैं, ये आप ऐसा डिवाइड में लिखना चाहते हैं तो ये क्या हो जाएगा, पावर प्लस में है, तो जब आप इसको चेंज करते हो, व्युत्क्रम करते हो तो साइन माइनस हो जाता है, सीधी सी बात है। तो जब इसको आप यहाँ से ऊपर लेकर आओगे तो फिर उसका साइन चेंज हो जाएगा, प्लस में था तो माइनस हो गया, माइनस में रहता तो प्लस हो जाता, ठीक है। तो ये वाला हमारा आंसर आ जाएगा option number B, which is equals to, जब भी कभी कोई सेम घात रहता है, सॉरी कोई बेस सेम रहता है उसी का पावर का पावर होता है, ये पावर ऑफ पावर है मतलब इसका पावर एम है और उस टोटल का पावर एन है, तो जब भी पावर का पावर होता है तो इनके बीच में हो जाता है मल्टीप्लिकेशन, मतलब ये क्या हो जाएगा एम इंटू एन, दोनों के बीच में हो जाता है गुणा, किसका, पावर का, और ये टोटल का पावर ही बना रहेगा, तो ए की power m into n multiply हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर बात है। जब भी पावर ऑफ पावर का केस होगा तो ऐसा करना है। What is the expanded form of, इसको फॉर्मूला है आपको पता होगा, ये बेसिक फॉर्मूला है A plus B whole square और ये formula A square plus B square plus two A B होता है, इतना आप हर कोई जानते हैं। तो ये हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। जब प्लस में रहता है तो सारा चीज़ प्लस में आता है, अगर माइनस में होगा तब की कंडीशन में क्या हो जाता है, ये A square plus B square minus two A B, minus कहाँ पे आता है, सिर्फ यहाँ पे, क्योंकि स्क्वायर होने के कारण ये तो प्लस हो जाता है और ये बी माइनस होने के कारण यहाँ पे माइनस आता है, ठीक है। यह है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम वही पूछ रहा है A minus B whole square का फॉर्मूला, तो ये हमारा ये बन जाएगा। तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर, ये दिखाई दे रहा है हमको A, A square plus B square, A square plus B square दोनों पॉजिटिव है और ये वाला निगेटिव रहेगा, ठीक बात है।
नेक्स्ट बोल रहा है which is equals to A square plus B square, अच्छा sorry A plus B whole square minus A minus B whole square. ये जो हम अभी जो देख रहे थे ना, ये हमारा फॉर्मूला क्या बना था, this much equals to A plus B whole square, और ये बना था हमारा A minus B whole square, correct है। अभी अब क्या बोल रहे हैं, इन्हीं दोनों घटा दो बोल रहे हैं। इन दोनों को यदि आप घटाएंगे तो सोचिए क्या होगा, ये और ये तो दोनों में सेम है, ये दोनों कट जाएंगे, और घटाने के कारण ये माइनस चिन्ह बदल जाएगा प्लस चिन्ह में, और ये दोनों जुड़ जाएंगे, तो ये हो जाएगा फोर ए बी। क्लियर बात है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या आ जाएगा, फोर ए बी। समझ में आ गया होगा आपको। तो आप सिंपली इसका एक्सपेंशन कर दीजिए, ए प्लस बी, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B, और ये माइनस चिन्ह लगा लीजिए, A square plus B square minus two A B. जब आप ये ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये और ये इससे कट जाएगा, ये माइनस से ये प्लस में बदल जाएगा और ये दोनों जुड़ जाएंगे तो चार हो जाएगा। ठीक है, ये डायरेक्ट आपको याद रखें रखना पड़ता है, ये इतना कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है आपको, एग्जाम में इतना चीज़ रटा हुआ होना चाहिए। What is the value of, ये आपको सीरीज में दिया हुआ है, पहले ए की पावर वन दिया है, ए की पावर टू, देखिए सबका बेस सेम है, बेस सेम है मतलब सब ए ए ए वाले हैं, तो जब भी बेस सेम होता है सबके पावर जुड़ जाते हैं। पावर जोड़ दो, एक और दो तीन और तीन छः, छः और चार दस, तो एक ही घात दस, option number D. What is the value of A to the power five and whole to the power seven. ये क्या है, पावर ऑफ पावर वाला बात हो गया, अभी जो हम थोड़ी देर पहले देख रहे थे। तो जब भी किसी का घात का टोटल का फिर से घात होता है तो हम उस घातों के बीच में क्या कर देते हैं, गुणा, मतलब पाँच सत्ते पैंतीस, तो एक ही घात कितना हो जाएगा, पैंतीस, option number A. What is the value of six twenty five whole to the power zero. मैंने आपको अभी थोड़ी देर बताया था इधर कि किसी भी संख्या का घात यदि हम शून्य करते हैं तो आंसर कितना आ जाता है, वन, चाहे वो संख्या कुछ भी हो। छः सौ पच्चीस का घात शून्य, आंसर हो जाएगा एक। वैल्यू कुछ भी, क्वेश्चंस कुछ भी हो, पावर जीरो है मतलब आपको हमेशा वैल्यू वन मिलने वाला है। क्लियर है। नेक्स्ट है what is the value of A to the power, sorry one upon A to the power minus five. अभी खुद थोड़ी देर पहले ही ऐसा क्वेश्चन देख रहे थे। आपको पता है कि जब भी कभी व्युत्क्रम में दिया है या किसी संख्या को व्युत्क्रम में करना है तब की केस में क्या होता है, उसका जो घात का जो चिन्ह जो रहता है वो बदल जाता है। तो यदि आपको इसको ऊपर लेके आना है तो जो घात का चिन्ह है वो बदल जाएगा, सीधी सी बात है, ए टू the power five हो जाएगा, A to the power five, option number A. Clear है। What is the value of five x to the power four divided by five x to the power three. जब भी आपको ऐसा दिया जाएगा कंडीशंस, जब भाग में होता है तो आपको पता है कि ये गुणांक और गुणांक कटते हैं, अगर मल्टीपल होते हैं तो कटा दो, तो पाँच और पाँच कट जाएगा। एक्स की घात यहाँ पे चार है, एक्स की घात यहाँ पे तीन है, तो आपको पता है कि जब भाग में होता है और बेस सेम होता है, मतलब बेस सेम का मतलब ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, तो उनके घात जो होते हैं वो घट जाते हैं। तो चार में से तीन चला जाएगा तो क्या बचेगा, केवल एक्स की घात एक, मतलब केवल एक्स, ऑप्शन नंबर सी। मैंने क्या लिखा इसको, x to the power four और ये था five x to the power three, ये ये दोनों कटा दिया एक बार में, और एक्स की घात तीन, एक्स की घात चार, यहाँ से चार माइनस तीन कर दिया तो केवल कितना बचा, या आप सीधा समझिए कि ये चार बार एक्स दिख रहा है, नीचे में तीन बार एक्स दिख रहा है, आप कटा दोगे तो एक एक्स ही बचेगा, कुछ इस तरीके से।
What is the subtracted value of three x minus four x square plus two y square. देखिए क्वेश्चन आपको दिख रहा है कुछ इस तरीके से, प्लस टू वाई स्क्वायर, और जो दूसरा है हमको पता है जब भी कभी घटाना या जोड़ना होता है तो एक्स वाला एक्स के साथ, वाई वाला वाई के साथ, एक्स स्क्वायर वाला एक्स स्क्वायर के साथ ही जुड़ता है या घटता है, सेम चर राशि का सेम चर राशि के साथ। तो आप इसको लिखिए भी उसी तरीके से, ये फोर वाई स्क्वायर वाला है तो ये वाई स्क्वायर को इसके सामने लिखिए, ये प्लस साइन के साथ है तो four y square plus sign के साथ, माइनस टू एक्स ये यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू एक्स, और ये प्लस में है तो ये प्लस में एट एक्स स्क्वायर। सबको जोड़ना है, सीधी सी बात है, आप जोड़ दीजिए तीन एक्स और ये दो एक्स है, तो आपको पता है कि ये तीन में से इस दो को घटाना है। क्यों घटाना है? अच्छा सॉरी, क्वेश्चन में आपको पहले ही घटाने के लिए बोल रहे हैं। घटाने के लिए जब बोलेगा तो इस सब के सामने आप माइनस चिन्ह लगाओगे तो ये माइनस बदल जाएगा प्लस में, ये हो जाएगा माइनस में और ये हो जाएगा माइनस में, क्योंकि घटाना है पहले ही। अब आप देखिए ये प्लस ये प्लस तो तीन दो पाँच हो गया फाइव एक्स, ये माइनस ये माइनस सेम साइन जुड़ जाएगा तो आठ चार बारह माइनस साइन के साथ आएगा एक्स स्क्वायर, ये माइनस लेकिन ये प्लस, तो माइनस वाले में ये प्लस वाला घट जाएगा क्योंकि बड़ा चिन्ह माइनस है तो ये माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा टू वाई स्क्वायर। तो आंसर हमारा फाइव एक्स प्लस वाला दिखना चाहिए, तो देखिए फाइव एक्स प्लस वाला तो हमको केवल यही दिखाई दे रहा है, माइनस में ट्वेल्व एक्स स्क्वायर दिखना चाहिए तो ये भी माइनस में दिख रहा है। और उसके साथ नेक्स्ट हमारा जो था, एक मिनट, क्वेश्चन में ये प्लस में दिया है और ये भी प्लस में दिया है तो घटाएंगे तो माइनस में आएगा माइनस टू वाई स्क्वायर, तो ऐसा ऑप्शन हमारा तो इसमें नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो हमारा जो आंसर जो आना चाहिए था वो क्या आना चाहिए था, ये वाला माइनस में आना चाहिए था, minus two y square plus five x minus twelve x square, कुछ ऐसा होना चाहिए था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी अगर कब आता, अगर ये निगेटिव होता तो ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। What is the value of adding, अब हमें जोड़ना है, जब चीज़ों को जोड़ना होगा तो आप समझिए एक्स वाले को एक्स के साथ, ये है आपका five x plus two y. आप अगर ऐसा लिख लेते हैं तो उससे क्या होता है कि आपके गलती करने के चांसेस घट जाते हैं। देखिए ये y के नीचे y वाला लिखूंगा, लेकिन इसमें y वाला तो नहीं है तो मैं ज़ीरो लिख देता हूँ। ठीक है, और माइनस के साथ है सेवन जेड, माइनस सेवन जेड, इसमें देखिए फिफ्टीन जेड प्लस में है तो ये हो गया फिफ्टीन जेड प्लस में है, minus three y, three y y वाला ये है तो ये माइनस में है और एक्स वाला इसमें नहीं है तो ज़ीरो। ठीक, अब इसके साथ जेड वाला नहीं है तो ज़ीरो, तो जेड वाले को जेड वाले के साथ जोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें क्या करने के लिए बोल रहे हैं, जोड़ने के लिए, इसलिए साइन में कोई चेंजेस तो आएगा नहीं। तो पंद्रह में आप सॉरी सात घटाएंगे क्योंकि ये माइनस में दिख रहा है और ये प्लस में है, अपोजिट साइन है इसलिए घट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका आठ, बड़ा प्लस में है तो प्लस में आएगा जेड, ये प्लस साइन के साथ। वाई वाले को देखिए three two y and three y, minus में है बड़ा वाला, तो ये तो आएगा माइनस साइन के साथ, ये तो कंफर्म हो गया। तीन में से दो जाएगा तो बचेगा एक, तो माइनस वाई हो जाएगा। इन दोनों को यदि हम जोड़ते हैं तो पाँच और चार नौ एक्स, दोनों प्लस में है तो प्लस में आंसर आ जाएगा तो नाइन एक्स, तो प्लस नाइन एक्स आना चाहिए आंसर में, माइनस वाई होना चाहिए और प्लस एट जेड, तो ऑप्शन नंबर ए।
What is the value of this? अच्छा ये भाग देना है आपको, तो देखिए सिंपली भाग देने के लिए twelve x to the power three y to the power two, नीचे में है फोर एक्स स्क्वायर वाई, कुछ ऐसा है। मैंने बताया जो गुणांक रहता है ये कोफिशिएंट का, कोफिशिएंट से डिवीजन या मल्टीप्लिकेशन कर दो, चार तिया बारह, ये आपका हो गया तीन। अब एक्स वाले के देखिए यहाँ पे तीन है और यहाँ पे घात दो है, तो घटा दोगे तो क्या रह जाएगा, एक्स की घात एक। वैसे ही वाई की घात दो है और एक वाई का, तो वाई की घात एक रह जाएगा, दो में से एक जाएगा तो, तो थ्री एक्स वाई आंसर हो जाएगा हमारा three x y C. What is the value of x if multiplication में दिया हुआ है आपका, मैंने आपको बताया कि जब भी कभी ब्रैकेट लगा होता है इसका मतलब ये है कि वो उसके साथ गुणा में है, मतलब ये तीन का गुणा इसके साथ भी है और इसके साथ भी है। तो मैं सीधा सीधा इनका गुणा कर दूं तो क्या हो जाएगा, six x minus twelve which is equals to minus four x, और इधर पे क्या है प्लस साइन के साथ है ट्वेंटी एट। ठीक बात है। एक्स वाले को एक्स के साइड रखिए और मैंने कहा जब भी जिसका वैल्यू निकालना होता है आप उसको लेफ्ट हैंड साइड में लाइए, आसान होता है इसलिए आप इसको इधर ले आइए तो ये हो जाएगा टेन एक्स, क्योंकि माइनस के साथ इधर आने के बाद प्लस में हो जाएगा तो छः और चार दस हो जाएगा बराबर, इधर है अट्ठाईस, या माइनस जब इधर जाएगा तो प्लस में बदल जाएगा तो ये जुड़ गया अगर चालीस, तो ten x is equals to forty, तो एक्स इज इक्वल्स टू हो जाएगा आपका four. What is the value of x? X की वैल्यू हमें बतानी है। यहाँ पे जो क्वेश्चन दिख रहा है एक्स प्लस टू ये एक साथ है, डिवाइड बाय में है टू इज इक्वल्स टू में है नाइनटीन, कुछ ऐसा क्वेश्चन दिख रहा है। ये भाग में जब ये इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा में चला जाएगा, आपको पता है पक्षांतर का नियम, तो ये हो जाएगा उन्नीस दूनी अड़तीस, और इधर में क्या है एक्स प्लस टू, तो x plus two is equals to thirty eight, तो एक्स इज इक्वल्स टू ये प्लस वाला जो टू है इधर जाके क्या हो जाएगा माइनस वाला टू, तो थर्टी एट में से टू जाएगा तो थर्टी सिक्स, तो एक्स का answer thirty six. What is the value of x if eleven x plus four is equals to thirty seven? Question जो आपको दिख रहा है इलेवन एक्स थर्टी सेवन में आप इस फोर को इधर ट्रांसफर कर दो तो प्लस के है तो माइनस माइनस में हो जाएगा, माइनस होने से ये हो जाएगा thirty three, eleven x is equals to, तो x is equals to thirty three divided by eleven करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा तीन, option number B. What is the value of a to the power, sorry one upon a to the power m? ये बार बार ऐसे ही क्वेश्चन दिख रहा है, आपको पता है जब आप इसको व्युत्क्रम करके ऊपर लाओगे तो ये जो पावर रहता है इसका साइन चेंज हो जाता है, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। तो ये है आपका ऑप्शन नंबर माइनस साइन के साथ ये वाला। What is the value of a to the power, अच्छा ये पावर में होगा ऐसा दिख रहा है, ये पावर में होगा a to the power m divided by n, ये ऐसा होना चाहिए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये। देखिए ऐसे जब क्वेश्चन होते हैं तो इसको लिखने का जो तरीका है, अब यहाँ पे ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं, मतलब ये दोनों घटेगा तो नहीं, क्यों? क्योंकि ये दोनों तो एक ही संख्या का पावर है।
जब भी कभी ऐसा दिया जाता है तो ये आप कैसे लिखोगे इसको, ए की पावर एम और इस पूरे की पावर वन बाई एन, ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि हमको पता है कि इन दोनों का गुणा होने के बाद तो एम बाई एन ही मिलेगा। करेक्ट बात है। एक और चीज़, जब भी कभी ये पावर ऐसा लिखा होता है, पावर अगर वन अपॉन में लिखा होता है तो उसको हम ऐसे करणी के रूप में लिखते हैं। ठीक बात है। करणी के रूप में लिखने के बाद ये जो भी संख्या रहता है, मतलब एन लिखा है तो यहाँ पे लिख देंगे एन, और ये जो रह गया टोटल वो यहाँ पे। जैसे कि आप बोलते हो कि मान लीजिए चार की घात एक बटा दो, चार की घात एक बटा दो कहने का मतलब क्या है, ये चार है और उसके ऊपर आप ऐसा करणी लगा देते हो। किसी का वर्गमूल निकालने का मतलब यही है, करणी जब ऐसा लगा होता है, वर्गमूल कहने का मतलब यहाँ पे दो ऑलरेडी लिखा होता है, जिस चीज़ को हमें मेंशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ता। जब वर्गमूल के केस में होता है तो हम मेंशन नहीं करते, मतलब दो के केस में इसको मेंशन नहीं करते हैं, चलता है, अंडरस्टूड होता है वो। लेकिन अगर कोई और संख्या होगा तो हमें यहाँ पे लिखना पड़ता है, जैसे कि घनमूल के लिए आपको यहाँ पे तीन लिखना पड़ता है। तो इसका मतलब ही एग्जैक्टली यही चीज़ होता है कि अगर यहाँ पे एक बटे के साथ जो भी बटा जो रहता है वही यहाँ पे लिखाता है। तो अगर ये एन था तो ये करणी के ऊपर में एन लिखा जाएगा और ये बच गया जितना वो ये है। तो ऑप्शन नंबर हमारा D. Which is the expansion of a cube plus b cube. देखिए a cube plus b cube का एक्सपांशन का फॉर्मूला, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है आपका। यहाँ से जब भी कभी ध्यान पे रखेंगे, पॉजिटिव वाला है तो पहला चीज़ प्लस में आता है, a cube plus b cube, ये प्लस में था ना तो ये प्लस में है। फिर जो दूसरा आता है वो माइनस में हो जाता है, मतलब यहाँ पे मिलेगा आपको a square minus a b plus b square. ध्यान पे रखेंगे ये और ये जो रहता है ना ऑपोजिट हो रहता है हमेशा, अगर ये प्लस है तो ये माइनस होता है, ये माइनस रहता है तो यहाँ पे प्लस होता है। ये तो इसका तो साइज आपको समझ में आ गया, लेकिन ये वाला केस कब प्लस होगा, अगर ये प्लस है तो प्लस, अगर ये माइनस होता तो यहाँ पे माइनस। ध्यान रखेंगे जब आप होल स्क्वायर का फॉर्मूला पढ़ते हो a plus b whole square, तो यहाँ पे टू ए बी रहता है, लेकिन ये क्यूब वाले में टू ए बी नहीं होता, ये टू नहीं होता, केवल ए बी होता है। ध्यान रखेंगे इस फॉर्मूले में, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा आंसर कौन सा मैच कर रहा है, option number B. What is the expansion of a plus b plus c whole square. तीनों का जब होल स्क्वायर रहता है तो सीधी सी बात है तीनों का स्क्वायर स्क्वायर आ जाता है, मतलब a square plus b square plus c square plus two times सबका, two a b two b c two c a. तो ऑप्शन नंबर ए याद रख लीजिएगा। Which is the expanded form of a cube minus b cube, जो अभी हम प्लस वाला देख रहे थे उसी का माइनस है। तो मैंने आपको बताया यदि ये माइनस है तो पहला वाला आपको माइनस में मिलेगा ये, और अगर ये माइनस है तो ये वाला आपको प्लस में मिलेगा, मतलब ये भी जो है वो क्या होगा, प्लस में होगा। तो a minus b, a minus b ये दिख रहे हैं, और उसके साथ ये प्लस वाला कौन सा है ये देख लो, तो option number B. What is the value of six to the power three divided by ये आपका दिख रहा है six to the power three divided by minus three to the power three, कुछ ऐसा। तो एक तरीका क्या है आपके पास, एक तरीका ये है कि इसका जो बेस है तीन है तो इसको भी आप तीन बेस वाला बना लो, ठीक। अगर वैसा करते हैं तो क्या हो जाएगा हमारे पास, मैं इसको लिख सकता हूँ टू इंटू थ्री, सिक्स को ये लिख सकता हूँ और होल टू द पावर थ्री है। वैसे ही मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, माइनस वन इंटू थ्री और इसका भी पावर थ्री है, ऐसा बन जाएगा। अब इससे हम देखेंगे तो क्या मिलता है, ये थ्री का पावर थ्री है तो ये कट जाएगा, थ्री का पावर थ्री सेम है तो ये कट गया, और यहाँ से क्या होता है टू का पावर थ्री रह गया और नीचे में क्या है माइनस वन का पावर थ्री ये रह गया। तो दो की घात तीन मतलब होता है आठ, और माइनस वन का घात यदि हम तीन करते हैं तो आंसर हमको माइनस वन ही मिलेगा। तो आठ बटा माइनस वन तो माइनस आठ मिलेगा हमें। एक तरीका ये था, या तो आप सीधा सीधा अगर क्योंकि ये छोटा वैल्यू है इसलिए आप छः गुणित छः गुणित छः ऐसा कर लो और माइनस तीन गुणित माइनस तीन गुणित माइनस तीन ऐसा आप कटा लो, तब भी आंसर आपका माइनस एट आ जाएगा। What is the value of x square minus y square if x plus y is equals to nine and x minus y is equals to four? Question में आपको x square minus y square का वैल्यू फाइंड करना है। X प्लस वाई का वैल्यू दिया हुआ है और x माइनस वाई का वैल्यू दिया हुआ है। तो एक बात आप समझिए, आपको पता हैगा कि ये जो फॉर्मूला होता है a minus b, sorry a square minus b square का फॉर्मूला होता है a plus b into a minus b, ये फॉर्मूला होता है। तो उसी के तहत देखिए ये ऐसा ही तो कुछ दिख रहा है, x square minus y square हमको निकालना है कब, जब x plus y into x minus y का वैल्यू दिया है। ये कितना दिया है नौ और ये कितना दिया है चार, तो नौ चौक छत्तीस, correct. What is the value of x if x minus y is equals to six? Question में x की वैल्यू फाइंड करना है, आपको दिख रहा है x माइनस वाई सिक्स है और x plus y is equals to eight है। X की वैल्यू निकालना है, ये माइनस साइन में है ये प्लस साइन में है, जोड़ दो तो ये दोनों कट जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स, इन दोनों जुड़ के हो जाएगा चौदह, तो x बराबर हो जाएगा सात, option number. What is the value of a square plus b square if a plus b is nine and a into b is twenty? सीधी सी बात है भाई, फॉर्मूला ही तो दिख रहा है a square plus b square, तो आप इसमें लगा दो a प्लस बी का whole square is equals to a square plus b square plus two a b, इतना तो आप जानते हो, निकालना किसका वैल्यू है, इतने का निकालना है। तो ये जब आपको निकालना है तो आप इसको कैसे लिखोगे, a plus b whole square minus two a b, correct है। इतना एक्सप्रेशन आप रट का मार के रखिए, इतना आपको ध्यान पे होना चाहिए, मतलब ये ऐसा आता है ये आपको रटा हुआ होना चाहिए। तो ए प्लस बी नाइन होता है तो नाइन का स्क्वायर एटी वन हो जाएगा minus two times a b, a b दिया हुआ है ट्वेंटी और उसका टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा फोर्टी, तो घटाने के बाद आ जाएगा फोर्टी वन। तो a square plus b square का वैल्यू हो जाएगा फोर्टी वन पॉजिटिव साइन के साथ, ध्यान पे रखिएगा पॉजिटिव आ रहा है।
What is the value of A B? A B निकालना है जब A plus B whole square और A minus B whole square का फॉर्मूला दिख रहा है। आपको पता है कि A plus B whole square को यदि आप A minus B whole square से घटाते हो तो ये फोर ए बी मिलता है। हमने अब कुछ देर पहले ही देखा था, या तो आप इसको एक्सप्रेशन एक्सपांड करके देख लो, इतना ही आएगा। तो ये वाला वैल्यू हमको दिख रहा है A plus B whole square का थर्टी सिक्स, ये वाला वैल्यू हमको दिख रहा है ट्वेंटी फोर, तो which is equals to four A B हो जाएगा। आप इसको यहाँ से घटा दीजिए तो ये हो जाएगा बारह is equals to four A B. तो ये ए बी बराबर इस चार को इधर पक्षांतर कर दो तो ए बी बराबर बारह बटा चार, तो चार तिया बारह, तो ए बी का वैल्यू तीन। What is the value of x cube plus three y square x square? अच्छा, क्वेश्चन में एक्स और वाई का वैल्यू दे दिया है तो इतने का वैल्यू आपको निकालने के लिए बोल रहा है। सीधी सी बात है, क्वेश्चन में यदि आप देखिए एक कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, एक्स स्क्वायर। अगर मैं कॉमन निकाल दूं तो पहले वाले में बच जाएगा एक्स प्लस इसमें से थ्री वाई स्क्वायर बचेगा, थ्री वाई स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर तो बाहर आ गया, इतना दिखाई दे रहा है, ये वाई स्क्वायर है। हमको क्वेश्चन में बोल रहा है एक्स की वैल्यू थ्री है, वाई इक्वल्स टू टू, तो रख दो सीधे सीधे से, एक्स की जगह पे यहाँ पे आप तीन रखो तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ होता है, आपको पता है। एक्स की जगह पे तीन ही रखना है, plus three into y square, y मतलब टू, टू का स्क्वायर फोर, तो ये हो जाएगा इंटू फोर, तो ये हो गया नाइन। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो चार तिया बारह और तीन पंद्रह, और पंद्रह का नौ से गुणा कर दो, गुणा करने से मिलता है एक सौ पैंतीस, तो option number A. What are the three consecutive number if their sum is forty two? Question में ये बोल रहा है तीन क्रमागत संख्याओं का योग बयालीस है, वो संख्याएं कौन सी हैं? क्रमागत संख्याएं देखो जैसे दिख रहा है ग्यारह बारह तेरह क्रमागत है, एक के बाद एक आता है बारह तेरह चौदह, तो ये क्रमागत बोल रहे हैं। सीधा सा क्वेश्चन है, तीन क्रमागत संख्याएं जिनका योग बयालीस है, तो आप सीधा सीधे यहीं से क्या करके देख सकते हो, जोड़ के देख सकते हो। आप इसको जोड़ दीजिए, कितना होता है ग्यारह या तैंतीस और तीन छत्तीस, इन तीनों को जोड़ने से कितना आ रहा है थर्टी सिक्स, फोर्टी टू तो नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन तो हमारा नहीं होगा। आप इसको जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा आपका सॉरी ग्यारह तिया तैंतीस तीन छत्तीस, ठीक, बारह तिया छत्तीस और तीन ये हो जाएगा थर्टी नाइन, थर्टी नाइन तो ये भी नहीं आएगा। यहाँ से देख लीजिए तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस और तीन करेंगे तो ये हो जाएगा बयालीस, करेक्ट है। तेरह चौदह पंद्रह लगातार तो है, कॉन्जिक्यूटिव है। इसका अगर आप देखोगे तो कितना हो जाएगा चौदह तिया बयालीस और तीन आप जोड़ दोगे तो पैंतालीस, तो ये तो आएगा नहीं। तो ऑप्शन क्या है हमारा सी। तो एक तरीका ये हो गया, आप ऐसे ही डायरेक्टली आप ऑप्शन के बेसिस पर निकाल सकते हो, या तो आपको पता है क्रमागत संख्या कहने का मतलब माना कि पहली संख्या ए है तो दूसरा वाला संख्या क्या होगा ए प्लस वन, उससे एक ज़्यादा होगा। और यदि मैं तीसरी संख्या की बात करूँ तो क्या होगा, इस वाले से दो ज़्यादा होगा, है ना। जैसे ये ग्यारह है तो ग्यारह से दो ज़्यादा तेरह, तो वैसे ये क्या हो जाएगा ए प्लस टू।
इन तीनों का योग बयालीस बोल रहा है। अब आप जोड़ दो तो ए ए ए जुड़ेगा तो थ्री ए हो जाएगा, प्लस तीन और एक, सॉरी दो और एक, ये तीन हो जाएगा, तो इज इक्वल्स टू बयालीस। तो three A is equals to इस तीन को इधर पक्षांतर कर दो तो उनचालीस हो जाएगा, तो ए बराबर thirty nine divided by three, तो ये हो गया तेरह। तो पहला संख्या कौन सा होगा, तेरह। तो दूसरा क्या था, उसमें प्लस वन मतलब एक चौदह और उससे दो ज़्यादा पंद्रह। तो ये एक इसका कन्वेंशनल तरीका है, सही तरीके से जो देखेंगे, अदरवाइज आप इसको ऑप्शंस के बेसिस पे भी देख सकते हो। ALGEBRA के क्वेश्चंस बहुत आसान आते हैं। अभी इसमें जो दिखा है या इसमें जो आपको क्वेश्चन दिया गया है उसके हिसाब से तो बहुत ही आसान है, लेकिन ALGEBRA से टफ क्वेश्चन भी बनते हैं और वो क्वेश्चंस बनते हैं इसके एक्सप्रेशंस को लेकर। ये जितने जो फॉर्मूले आपके बनते हैं A square plus B square, देखने में बहुत ही आसान लगते हैं, बहुत ही छोटा सा फॉर्मूला है, पर इससे बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस बनते हैं। तो वैसा वाला भी वीडियो हम अपलोड करेंगे जिसमें आपको उसके जितने भी डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन जो आपको एप्टीट्यूड लेवल पे देखने को मिलते हैं वैसे क्वेश्चंस भी अपलोड करेंगे। अभी के लिए बस आप इतना समझिए। इस पर कोई भी समस्या हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अदरवाइज़ telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है, आप मुझे वहाँ पे कांटेक्ट कीजिए। अभी के लिए बस इतना ही। Stay safe, keep learning, thank you.